हाई एरिवन आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है दोस्तों अगर आपके सिस्टम में यहां पर नेट रोक आइकन जो है वह मिसिंग है तो नहीं हो रहा है हमारे में आपके यहां पर देखे जो नहीं हो रहा है तो इस प्रोलम को कैसे स्वाव करेंगे तो के तो चली वीडियो शुरू करते हैं की तो दोस्तों नेट्रोक आइकन को सोग करने के लिए हमें चेक करना होगा तो उसके लिए हमें रेगटेट करने के लिए अगया है और यहां पर लिखा वहा है इसे पर राइट क्लिक करना और run as administrator पर click करना है यहां पर्राहइथ करना है और यहां पर देख सकते हैं वहारे सामने पेज और और हो चुका है अब हम रेक्त फाइल उसको मुझे पर्कर करना है तो उसे यहां पर यहां पर कुछ रजिस्ट्री को ओपन करना है तो यहां पर मैंने नौट पैड में रजिस्ट्री जो है वो नाम टाइप करके रखे हुए आप यहां पर देख सकते हैं पहले हमें एज की लोकल मसीन को ओपन करना है इसमें फिर हम सिस्टम को ओपन करना है फिर इसमें हमें करन्ट कंट्रोल सेट को ओपन करना है फिर कंट्रोल को फोलो करते हैं तो इसके लिए हम एच की लोकल मशीन पर जाएंगे इसको हम इस तरह से एक्सपेंड करेंगे इसके बाद हमें सिस्टम पर जाना तो सिस्टम को इसके बाद आप जाएंगे तर्ड नंबर पर क्रण्ट कंट्रोल सेट को इसको भी हम एक्सपेंट कर लेंगे हां पर किलिक करेंगे तो एक्सपेंट हो जाए Whoa जाए Iraq इसके बाद हमें क reconsider करना तो यहां पर नेटोर्क है जो बहुत है उसको बस्ते हैं इसको इसको यहां से इसको करेंगें और यहां से टीलीट कार् Treaty करेंगे और यहां से में और č się कर देंगे है अब इसके बाद हमें से क्लोज करने बाद हमें अपनी system को यहाँ पर restart कर देना है तो यहाँ पर हम किलिक करेंगे restart पर जैसे आप अपनी system को restart करेंगे तो restart करने बाद आपकी प्रवलम सौल हो जाएगे आपके जो Windows 7 टासबार में जो network adapter था वो यहाँ पर देखिए so हो जायाँ आप इस command को फॉल्ड हीज़िये आपकी प्रोव संडे सदर जाएगी अगर आपके प्रोवलुम सौल नहीं होते हैं तो हमें कमेंड में जरो बनाम नावंगा तो आयो यह आपको प्शाण आई होगीए अगर यह अच्छी लगMAN तो हम Podcast दोस्तक साथ सेयर कीजिए अगर इस वीडियो से रिलेक्टेड आप कोई कोस्चन एक क्वारी है तो हमें कमेंट में जरूब था है तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइब जाहें